Guys, welcome to the most detailed video regarding Haier air conditioners on YouTube. दोस्तों, इस साल हायर ने अक्रॉस द रेंज अपने सारे air conditioners में कई सारे अपडेट्स किए हैं और भरपूर नए नए मॉडल्स लॉन्च किए हैं आपके लिए। फॉर एग्जांपल, इस ईयर आपको मिलता है हायर का convertible inverter AC, fix speed यानी कि नॉन Inverter AC और कई सारे विंडो AC के मॉडल्स भी उपलब्ध कराए गए हैं। आज के इस वीडियो में हम मेनली Inverter AC के बारे में बात करेंगे, लेकिन आप लोग जो हैं वो इन दोनों वीडियो को समझ के एक नॉन Inverter AC भी चूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, ये जो हायर के एसी हैं ये मेड इन India हैं, जो कि इनके पुणे और रांजनगांव फैक्ट्री में बनाए जाते हैं। तो आइए इस वीडियो में पॉइंट वाइज बात करते हैं कि ये जो नए हायर के एसी हैं इनके प्रोज क्या हैं, इनके कॉन्स क्या हैं और क्या हायर आपके लिए एक परफेक्ट एसी हो सकता है इस साल। तो आप लोग फटाफट से नीचे जाके लाइक और सब्सक्राइब के बटन दबा दीजिए और हम लॉन्च करते हैं आज का धमाकेदार वीडियो। गाइस, जो पहला पॉइंट मैंने लिखा है that is tonnage wise models, room size and cooling capacity. अब इनके जो छोटे छोटे क्यूट क्यूट वन टन के एसी हैं वो सपोर्ट करते हैं छोटे छोटे cute cute rooms up to the size of 120 square feet. इसकी कूलिंग कैपेसिटी आपको मिलती है 3400 टू 3500 वाट्स। हमारे सबके फेवरेट 1.5 और 1.6 टन के जो एसी हैं ये मीडियम साइज़ के रूम मतलब 120 से लेकर 140 स्क्वायर फीट को सपोर्ट करते हैं। डेढ़ टन के अंदर जो नॉर्मल मॉडल्स हैं गाइज, इसकी कूलिंग कैपेसिटी आपको मिलती है रफली 4600 टू 4850 वाट्स। जी हाँ, आपको इस साल ध्यान रखना है कि जो 3 स्टार मॉडल है उसकी कूलिंग कैपेसिटी आपको थोड़ी सी कम देखने को मिलेगी, 5 स्टार के मॉडल है उसकी कूलिंग कैपेसिटी आपको थोड़ी सी ज़्यादा देखने को मिलेगी। इसके अलावा यहाँ पे हायर ने कुछ हैवी ड्यूटी मॉडल्स भी लॉन्च किए हैं जिसकी कूलिंग कैपेसिटी है 5070 एंड 5100 वाट। सभी जो मॉडल्स हैं उनके अलग अलग बाइंग लिंक्स मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हैं और मैं ये सजेस्ट करूँगा कि अगर आपके रूम थोड़े से बड़े हैं तो आप इन हैवी ड्यूटी मॉडल्स के साथ में ज़रूर जाइए। इसके बाद में 1.6 टन का जो इनका मॉडल आता है उसकी कूलिंग कैपेसिटी आपको मिलती है 5400 वाट और ये खास करके बनाया गया है बड़े रूम्स के लिए up to the size of 180 square feet. इसके बाद में आते हैं भारी भरकम दो टन के एसी जो कि बड़े हॉल्स के लिए बढ़िया ऑप्शन रहेगा up to the size of 215 square feet. Cooling capacity आपको मिलती है 6350 वाट। एक गोल्डन टिप मुझे याद आ रहा है, अगर आपके रूम के ऊपर डायरेक्ट सनलाइट आता है या फिर आपके रूम में ऐसे कोई हीट प्रोड्यूसिंग डिवाइसेस लगे हुए हैं जैसे कंप्यूटर्स हो गए, माइनिंग रिग्स हो गए, तो जब एसी आप खरीदेंगे उसको एक साइज़ बढ़ा लीजिए। अगर इसी तरह के गोल्डन टिप्स आपको और सुनने हैं तो ये मेरा जो एसी का अल्टीमेट बाइंग गाइड वीडियो है आपको आई बटन या डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके ज़रूर चेक करें।
सेकंड पॉइंट ले लेते हैं guys, that is star rating. और इस साल जो है वो हायर ने 3 स्टार, 4 स्टार, 5 स्टार तीनों भी अक्रॉस द रेंज एसीज अवेलेबल कराए हैं। और ये सुन के काफ़ी अच्छा लगा कि जो हायर है इन्होंने 4 स्टार एसी को भी ज़िंदा रखा है। ये जो लेटेस्ट हायर के एसी हैं ये 2023 के जो आइसर वैल्यू के गवर्नमेंट नॉर्म्स हैं उसके हिसाब से अपडेट कर दिए गए हैं। मतलब इस साल के एसी पिछले साल के मुकाबले ज़्यादा एफिशिएंट हैं, ये कम बिजली खाएंगे। और इसका जो आइसर वैल्यू का स्टिकर है वो दिसंबर 2024, मतलब इस साल अगर आप एक एसी परचेस करते हैं तो नेक्स्ट ईयर के एंड तक उसका जो आइसर वैल्यू का स्टिकर है वो वैलिड रहने वाला है। एक गोल्डन टिप मैं आपको देना चाहता हूँ, अगर आपका एसी का यूज़ ज़्यादा है, भाई 10 घंटे 12 घंटे अगर आप एसी लगा के बैठते हैं तो 5 स्टार एसी ज़रूर कंसिडर कीजिए, क्योंकि बिजली बचाने में जो है आपकी ये हेल्प करेगा। अगर एसी का यूज़ आपका बहुत ही कम है, बहुत ही लिमिटेड है, तो 3 स्टार एसी के साथ में आप जा सकते हैं। अगर इन दोनों को आपको थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करना है तो बीच का रास्ता आप ले सकते हैं, दैट इज़ 4 स्टार. जी हाँ गाइज़, मेरे जो दोनों भी एसी हैं, एलजी का है, सैमसंग का है, मैंने 4 स्टार ख़रीदे हैं, दोनों भी वीडियोज़ आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। 4 स्टार एसी एक बहुत ही बढ़िया एसी होता है, एक तो प्राइसिंग में कम पड़ता है और फीचर्स और इसकी जो एफिशिएंसी है वो लाजवाब होती है। आइए लेते हैं next point, that is indoor features. मतलब इंडोर के अंदर जो है क्या-क्या खास मिलता है। तो गाइज़ हायर जो है वो इस साल जो हमेशा की तरह नॉर्मल फीचर्स हम एक्सेप्ट करते हैं, फॉर एग्जांपल टर्बो कूल हो गया, और ये जो टर्बो कूल का फीचर है हायर ने इसको थोड़ा सा अपडेट कर दिया है। यहाँ पे लिखा है सुपर सोनिक कूलिंग और क्लेम ये किया जा रहा है कि 10 सेकंड के अंदर आपका जो कमरा है वो ठंडा कर दिया जाएगा। तो 10 सेकंड तो नहीं, अगर एक डेढ़ मिनट में भी ये रूम इसने ठंडा कर दिया ना बॉस, तो ये फीचर जो है वो कम्प्लीटली वसूल है। इसके अलावा जो यूजुअल फीचर्स होते हैं भाई, स्लीप मोड हो गया, डीह्यूमिडिफायर हो गया, एंटीबैक्टीरियल डस्ट फिल्टर हो गया, ये सब तो आपको मिलता ही है। हम कुछ खास फीचर्स की बात कर लेते हैं। तो खास में मुझे क्या लगा, that is frost self clean technology. Guys ये जो टेक्नोलॉजी है ये सबसे पहले सैमसंग ने फेमस की थी। सैमसंग इसे कहता था फ्रीज वॉश। अगर आपको इस चीज़ का डेमो देखना है तो यहाँ पे मिल जाएगा। बेसिकली ये क्या करता है कि अंदर का जो इवेपोरेटर है उसके ऊपर आइस मतलब बर्फ़ का फॉर्मेशन करता है, फिर तेज़ी से उस बर्फ़ को पिघाल देता है और जब वो बर्फ़ पिघल के आपके ड्रेन पाइप से निकलती है उसके साथ में आपके एसी में जो भी डस्ट है, गंदगी है, बैक्टीरिया है, वो भी बाहर निकल जाता है। तो आपका एसी बहुत बढ़िया फ्रेश हो जाता है। मस्त टेक्नोलॉजी है ये। इसके अलावा आपको मिलता है up to 20 metre air flow, जो कि इनके कुछ लिमिटेड हैवी ड्यूटी मॉडल्स के अंदर दिया गया है। वाईफाई और वॉइस कंट्रोल का सपोर्ट भी कुछ पर्टिकुलर मॉडल्स के अंदर दिया हुआ है। इसके अलावा एक और फीचर मुझे काफ़ी अच्छा लगा, अगर आप एसी लगा के स्टडी कर रहे हैं या फिर हमारी तरह कुछ बढ़िया यूट्यूब के वीडियोस बना रहे हैं तो सुपर क्वाइट मोड को जो है आप एनेबल कर सकते हैं।
फोर्थ पॉइंट ले लेते हैं guys, that is convertible seven in one features. और इन फीचर्स को यूज़ करके आप जो है आपके एसी का बिजली का बिल जो है वो घटा सकते हैं। अगर आप लाइव डेमो देखना चाहते हैं कि ये कन्वर्टिबल फीचर्स वाकई में काम करते हैं या नहीं, तो यहाँ पे दो वीडियोस आ रहे होंगे। आप आई बटन या डिस्क्रिप्शन में जाके ये वाला वीडियो देखने के बाद में एक बार ज़रूर देख लेना। और गाइज इस साल क्या हुआ है कि हायर ने कई सारे Convertible Inverter मॉडल दिए हैं, साथ में नॉन Convertible Inverter मॉडल भी दिए हैं। तो आप लोगों को कन्फ्यूजन ना हो इसके लिए मैंने बाकायदा अलग अलग लिख के आपको डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट के अंदर अफिलिएट लिंक दिए हैं। एसी खरीदते वक्त कन्फ्यूजन ना हो इसके लिए नीचे जाके मेरा जो अफिलिएट लिंक है उसका इस्तेमाल ज़रूर कीजिए, ताकि जो एसी आपके पास में आए वो सही तरह का एसी आए। फिफ्थ पॉइंट ले लेते हैं guys, that is outdoor features. तो हायर यहाँ पे यूज़ कर रहा है triple inverter compressor with eco friendly R thirty two gas. ये 60 डिग्री की तपती गर्मी में भी कूलिंग का दावा करता है। और India के अंदर टेम्परेचर गाइस इतना ज़्यादा नहीं जाता है, मतलब जब हमारे यहाँ पे हीट वेव होते हैं 45, 46, 47 डिग्री के, तब ये जो हायर का Split AC है ये बड़े मज़े से काफ़ी अच्छा मार्जिन रख के जो कूलिंग है इसको प्रदान कर पाएगा। इसके जो कंडेंसर कॉइल हैं वो 100% कॉपर के बने हुए हैं, जिनकी लाइफ एल्यूमिनियम कॉइल के मुकाबले ज़्यादा अच्छी होती है। और इन कॉइल के ऊपर गाइस हायर ने जो है वो काफ़ी एक यूनिक कोटिंग लगाई है। इस कोटिंग को ये कहता है any roof P U F one zero three. Basically ये एक रेजिन बेस्ड ट्रांसपेरेंट कोटिंग है जो कि वेदर और आउटडोर कंडीशन से आपके एसी के कॉइल्स को प्रोटेक्ट करता है, उसकी लाइफ बढ़ाता है। स्टेबलाइज़र फ्री ऑपरेशन बताया गया है और इसकी जो रेंज है वो भी काफ़ी अच्छी है, 120 से लेकर 290 वोल्ट। लेकिन गाइस जैसे मैं हमेशा कहता हूँ भाई वोल्टेज फ्लक्चुएशन किस हद तक जाएगा ये हम कभी प्रेडिक्ट नहीं कर सकते, इसलिए I will highly recommend कि आप जो आपका ये हायर का एसी है इसके साथ में एक बढ़िया स्टेबलाइज़र ज़रूर लगाएं। मैं पर्सनली कुछ स्टेबलाइज़र्स यूज़ करता हूँ, इनके रिव्यू और इनके बाइंग लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। सिक्स्थ पॉइंट यहाँ पे ले लेते हैं गाइस, मैन्युफैक्चरर वारंटी। और हायर ने यहाँ पे बॉस कमाल कर दिया। जो थंबनेल में आपने टैगलाइन पढ़ा ना कि वाकई में मज़ा आ गया, वो इसी वजह से मैंने लिखा है। तो गाइस इस साल हायर आपको दे रहा है इंडस्ट्री लीडिंग वारंटी पॉलिसी। पाँच साल का आपको कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी मिलता है और बारह साल का आपको वारंटी मिलता है ऑन द inverter compressor. इनका जो फिक्स स्पीड एसी है, मतलब जो नॉन Inverter AC है, उसके ऊपर भी पाँच साल का कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी मिलता है और छः साल का वारंटी उसके कंप्रेसर के ऊपर मिलता है। तो बहुत ही ज़बरदस्त वारंटी पॉलिसी यहाँ पे जो है वो हायर ने निकाल के दी है। अब ये जो कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी है इसका मतलब ये होता है कि एसी के अंदर जो भी फंक्शनल पार्ट हो गए, जैसे अभी आउटडोर इंडोर दोनों के अंदर पीसीबी होती है, ठीक है, कई ब्रांड्स जो हैं वो पीसीबी वारंटी देते हैं, सिर्फ आउटडोर पे देते हैं, लेकिन कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी का फ़ायदा ये है कि दोनों पीसीबी आपके कवर हो जाएंगे।
तरह तरह के सेंसर कवर हो जाएंगे, तरह तरह के मोटर्स कवर हो जाएंगे। मतलब गाइज ये जो वारंटी प्लान है बेसिकली एक बहुत ही बढ़िया नो टेंशन प्लान जो है वो आपके लिए है। अब ये जो वारंटी है इसके लिए आपको हायर के वेबसाइट पर रजिस्टर करना पड़ेगा और इनके जो टी एन सी होते हैं, मतलब इनके जो रूल है, इनको आपको फॉलो करना पड़ेगा। दोनों भी लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हैं, जाके ज़रूर चेक कीजिएगा। Seven point guys is hidden cost. तो इस साल जो है वो हायर का कोई भी यहाँ पे फ्री इंस्टॉलेशन का ऑफर अभी तक नहीं आया है। तो इंस्टॉलेशन का जो खर्च है वो लगभग आप रफली दो से तीन हज़ार रुपये पकड़ के चलिए, क्योंकि जो स्टैंड का कॉस्ट है वो अलग से होता है। कॉपर पाइप अगर आपको एक्सटेंड करने हैं, इलेक्ट्रिकल वायर एक्सटेंड करना है, तो इसका जो कॉस्ट है वो अलग से आपको पे करना होता है। एक छोटी टिप आपको देना चाहता हूँ गाइस, आपके एसी की वारंटी को प्रिजर्व करने के लिए जब भी आप एसी इंस्टॉल कराएं, आप कंपनी का जो ऑथोराइज टेक्नीशियन होता है या जो सर्विस सेंटर होता है वहीं से इंस्टॉल कराएं। अगर आप समझना चाहते हैं कि एसी के इंस्टॉलेशन के वक्त क्या प्रिकॉशंस रखे जाएं ताकि एसी का इंस्टॉलेशन है ना एकदम मस्त तरह से हो, तो ये वाला जो मेरा पर्टिकुलर वीडियो है ये जाके एक बार ज़रूर देखिएगा। यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट ले लेते हैं guys, that is pros and cons, मतलब क्या अच्छा है क्या बुरा है। अब ज़्यादातर जो प्रोज हैं वो तो मैंने ऊपर अलग अलग फीचर्स के रूप में आपको समझा दिए, कुछ बोनस प्रोज यहाँ पे मुझे आ रहा है। तो यहाँ पे एक बोनस प्रो मैं आपको बताता हूँ, that is better installation. Guys मैं आपको हमेशा कहता हूँ कि 50% of the life of AC is in the installation, मतलब इंस्टॉल करते वक्त आपके एसी की आधी लाइफ जो है वो तय हो जाती है। तो यहाँ पे हायर ने वादा किया है बेटर इंस्टॉलेशन और इन्होंने क्लेम किया है कि इंस्टॉल करते वक्त ये जो है वैक्यूम पंप का यूज़ करेंगे। अगर आपको वैक्यूम के बारे में जानकारी नहीं है तो मेरा वैक्यूम का वीडियो है, जाके ज़रूर देखिएगा। इसके अलावा कोर ड्रिल, मतलब एक गोल तरह की ड्रिल होती है, तो ऐसे नहीं कि मतलब हथौड़े ले आए और आपके दीवारों के ऊपर हथौड़े जो है चला दिया और उसको पूरी तरह से ख़राब कर दिया, तो ये जो है वो तरीका सही नहीं होता। एक गोल ड्रिल होती है, कोर ड्रिल जिसको कहते हैं, उससे आपका एसी जो है उसको इंस्टॉल किया जाएगा। स्पिरिट लेवलर लगाया जाएगा ताकि एसी बिल्कुल सीधी लगे। और यहाँ पे हायर का दावा है कि 24 घंटे के अंदर जो है आपको एसी इंस्टॉल करके मिलेगा। तो ये जो है कंप्लीट मैंने जितने भी वीडियोस बनाए हैं, जितना भी रिसर्च किया है, उसमें से एक बहुत ही हाईलाइटिंग पॉइंट मुझे लगा है कि इंस्टॉलेशन के ऊपर जो है वो कोई ब्रांड यहाँ पे ध्यान दे रहा है, क्योंकि एक अच्छा इंस्टॉलेशन बहुत ही ज़रूरी है फॉर सेटिस्फैक्ट्री यूज़र एक्सपीरियंस। अभी हम बात कर लेते हैं कॉन्स, मतलब कमियां क्या-क्या है। तो गाइज इन एसीज़ के अंदर फोर वे स्विंग जो है वो इतना कॉमन नहीं है और इनकी जो कूलिंग कैपेसिटी है वो कई सारे मॉडल्स के अंदर रिड्यूस कर दी है, जैसे हमने ऊपर डिस्कस किया था। लेकिन आपको यहाँ पे चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैंने अलग-अलग मॉडल्स के डिफरेंट डिफरेंट बाइंग लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हैं, तो आपके मर्जी के हिसाब से आपको जो कूलिंग कैपेसिटी चाहिए वो आप जाके ख़रीद सकते हैं।
अगर कुछ इसी तरह के guys unbiased well balanced videos आपको देखना अच्छा लगता है जिसमें प्रोज भी हों कॉन्स भी हों, तो नीचे जाके सब्सक्राइब वाला बटन ज़रूर दबाइएगा और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके ऑल के ऊपर सेट ज़रूर कीजिएगा। अभी हम बात कर लेते हैं next point, that is conclusion. मतलब ये हायर का एसी किसे खरीदना चाहिए, किसे अवॉइड करना चाहिए। गाइस अगर आप एक नो टेंशन एसी लेना चाहते हैं जिसमें इंस्टॉलेशन भी नो टेंशन हो, वारंटी भी नो टेंशन हो और सुपरसोनिक कूलिंग भी नो टेंशन हो, तो बेझिझक हायर की ये जो एसीज़ हैं इनको जाके आप खरीद सकते हैं। सभी तरह के बाइंग लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हैं। मुझे अगर आप सपोर्ट करना चाहते हैं तो मेरे अफिलिएट लिंक से जाके ही एसी परचेस कीजिए, क्योंकि आपका जो परचेस प्राइस है वो तो वैसे भी सेम ही रहता है। नेक्स्ट यहाँ पे पॉइंट ले लेते हैं गाइस, that is competition. और हायर की ये जो पर्टिकुलर अपडेटेड मॉडल्स हैं इनके सामने दो मुझे ब्रांड्स जो है वो अच्छी तरह से कंपीटिंग लग रहे हैं, that is LG and Panasonic. अब ये दो नाम मैं क्यों ले रहा हूँ, क्योंकि इन दोनों ब्रांड की जो वारंटी पॉलिसी है वो भी काफ़ी अच्छी है। ये दोनों भी जो ब्रांड्स हैं ये कन्वर्टेबल एसी यूज़ करते हैं और जो प्राइसिंग है इनका वो भी रफली इसी सेगमेंट के अंदर पड़ता है। तो ये दोनों भी जो वीडियोस हैं एलजी और पैनासोनिक के यहाँ पे कार्ड्स के रूप में आएंगे। आप इन कार्ड के ऊपर डायरेक्टली क्लिक कर सकते हैं आपके माउस या फिंगर से और आपके लिए एक परफेक्ट दमदार एसी इस समर्स में आपके लिए चूज़ कर सकते हैं। आज के वीडियो में इतना ही guys, take care and have a nice day.